राम राम दोस्तों, ज्योतिष के इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे कि 4 सितंबर 2023 को बृहस्पति वक्री होने जा रहे हैं, तो मिथुन पर, Gemini पीपल पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसकी चर्चा इस वीडियो में करेंगे। mithunrashi, मिथुन लगन वालों के लिए ये वीडियो बहुत ही विशेष है। सबसे पहले वक्री का, रेट्रोग्रेड का मतलब समझते हैं। मान लीजिए कि आप एक रेलगाड़ी में बैठे हैं, यात्रा कर रहे हैं। आप जिस ट्रेन में बैठे हैं उस ट्रेन के बगल वाले ट्रैक पर एक ही दिशा में एक ट्रेन और जा रही है और आप जिस ट्रेन में बैठे हैं उस ट्रेन ने उस बगल वाली ट्रेन को ओवरटेक कर लिया, आगे निकल गई वो। तो जब आप खिड़की से उस बगल वाली ट्रेन को देखेंगे तो आपको ऐसा महसूस होगा कि वो ट्रेन पीछे की तरफ जा रही है। वास्तव में वो ट्रेन भी बढ़ तो आगे ही रही है, लेकिन उसकी गति आपकी जो ट्रेन है उससे कम है, इस वजह से ऐसा आभास होता है कि वो पीछे की तरफ जा रही है। इसी तरह घरों में गति के अंतर की वजह से ही वक्रत्व उत्पन्न होता है। देखिए, जो सभी ग्रह हैं वो सूर्य के चारों तरफ एक ही दिशा में चक्कर लगाते हैं, लेकिन उनके घूमने की गति, स्पीड और उनकी जो सूर्य से दूरी है वो अलग अलग होती है। हम पृथ्वी पर रहते हैं, पृथ्वी भी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है, इसलिए जब हम पृथ्वी से देखते हैं तो कभी कभी लगता है कि कोई ग्रह विपरीत दिशा में चल रहा है, उल्टा चल रहा है। इसे ही वक्री या रेट्रोग्रेड कहते हैं। ये एक आभासी अवस्था होती है। वास्तव में वक्री ग्रह भी बढ़ तो आगे ही रहा होता है, लेकिन सिर्फ लगता है कि वो पीछे की तरफ आ रहा है। ज्योतिष में सभी ग्रह सूर्य से एक निश्चित दूरी तक दूर जा सकते हैं। उस अधिकतम दूरी तक जाकर वो ग्रह वक्री हो जाता है। उस अधिकतम दूरी से कोई भी ग्रह आगे नहीं जा सकता। जैसे बुध ग्रह सूर्य से अधिकतम 24 डिग्री तक दूर जा सकता है, शुक्र ग्रह सूर्य से अधिकतम 48 डिग्री तक दूर जा सकता है। इसलिए जब भी आप कुंडली में देखेंगे तो जैसे एक राशि एक भाव 30 डिग्री का होता है, तो बुध हमेशा या तो सूर्य के साथ होते हैं या एक भाव आगे पीछे होते हैं। इसी तरह शुक्र या तो सूर्य के साथ होते हैं या दो भाव ही आगे पीछे होते हैं। इसी तरह मंगल, बृहस्पति, शनि भी सूर्य से कभी कभी पांचवें, छठे या फिर सातवें भाव में जाकर वक्री हो जाते हैं, थोड़ा ठहरते हैं, पीछे चलते प्रतीत होते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ज्योतिष में वक्री ग्रह मार्गी ग्रह की तुलना में ज्यादा ताकतवर होता है, चेष्टा बल होता है उसके पास। वक्री ग्रह अपना प्रभाव ज्यादा मजबूती से दिखाता है। शुभ ग्रह यदि वक्री होता है तो वो और शुभ हो जाता है, अशुभ ग्रह यदि वक्री होता है तो वो और ज्यादा अशुभ हो जाता है। लेकिन वक्री ग्रह का फल सीधा नहीं मिलता। वक्री ग्रह रेट्रोस्पेक्शन, रीथिंकिंग, पुनर्अवलोकन करने के लिए कहता है। मतलब वो कहता है कि मंजिल की तरफ सिर्फ बढ़ना ही नहीं है, वो जो रास्ता आपने अपनाया है मंजिल को पाने के लिए वो ठीक है या नहीं, थोड़ा रुक कर उसको जज कर लो कि वो रास्ता ठीक है, कहीं आप गलत दिशा में तो नहीं बढ़ रहे। इसमें आपका फायदा ही होता है। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, रीथिंकिंग, रेट्रोस्पेक्शन, पुनर्अवलोकन नहीं करते हैं, तो वक्री ग्रह कभी कभी बहुत ही अनियंत्रित फल भी देता है, जिससे परेशानी होती है। Retro planet can produce very erratic actions. अब 4 सितंबर 2023 को सबसे शुभ ग्रह, मोस्ट नेचुरल बेनिफिक प्लेनेट बृहस्पति वक्री हो रहे हैं मेष राशि में। 118 दिन, लगभग 4 महीने के लिए ये वक्री होंगे। 31 दिसंबर को ये फिर मार्गी होंगे। पहले ये भरणी नक्षत्र में संचरण करेंगे, जिस वक्त ये वक्री होंगे और उसके बाद अश्विनी नक्षत्र में ये मार्गी होंगे। 4 सितंबर से 30 अक्टूबर तक राहु भी बृहस्पति के साथ रहने वाले हैं और गोचर में 4 नवंबर तक शनि भी वक्री रहेंगे। देखिए, जो बृहस्पति है उसका महत्व ज्योतिष में बहुत ज्यादा है। दूसरा, पांचवा, नौवां, 10वां, 11वां, 12वां, इन 6 भावों में बृहस्पति का कारकत्व होता है। धन, संपदा, समृद्धि, विवेक, ज्ञान, संतान प्राप्ति, संतान से सुख, शिक्षा, धर्म, धार्मिकता, नैतिकता, भाग्य, उच्च शिक्षा, जीवन में लाभ, नए अवसर, अध्यात्म, दानशीलता, परोपकारिता, इन सब के कारक बृहस्पति होते हैं। विस्तार, वृद्धि, क्लैरिटी, मार्गदर्शन बृहस्पति देते हैं। बृहस्पति गुरु है और गुरु का मतलब ही होता है जो बड़ा है, महान है। अब बात करते हैं संकेतों की कि वक्री बृहस्पति मिथुन वालों के जीवन पर क्या प्रभाव डालेंगे, मिथुन वालों के जीवन के किन क्षेत्रों में रेट्रोस्पेक्शन, पुनर्अवलोकन, रीथिंकिंग की बात वक्री बृहस्पति करेंगे। देखिए, चौथे और सातवें भाव के स्वामी बनते हैं मिथुन वालों के लिए बृहस्पति और 11वें भाव में वो वक्री हो रहे हैं। 11वें भाव तथा अपनी पांचवीं, सातवीं, नौवीं दृष्टियों से तीसरे, पांचवें और सातवें भाव का फल तो वो पहले ही दे रहे हैं। अब वक्री होने पर नया क्या है उसकी बात इस वीडियो में करेंगे कि वक्री होने पर बृहस्पति के प्रभाव में क्या अंतर आएगा। वक्री बृहस्पति अपने से 12वें मतलब अपने से पिछले भाव यानी कि 10वें भाव का भी आपको फल देंगे तथा तीसरे, पांचवें और सातवें भाव पर दृष्टियों से तो वो प्रभाव डालेंगे ही। 11वें भाव पर जो चीजें हैं, 11वें भाव से जो चीजें देखी जाती हैं उन पर आपको ध्यान देना होगा। आय के स्रोत, इनकम के सोर्सेज पर आपको ध्यान देना होगा कि जिस रास्ते पर आप चल रहे हैं, जो कर्म आप कर रहे हैं वो सही है या नहीं। 10वें भाव का भी बृहस्पति फल देंगे तो कार्य क्षेत्र में सुधार की जरूरत को बृहस्पति दिखाते हैं। वक्री बृहस्पति कहते हैं कि करियर में नेटवर्क सर्कल से डील करने में, सीनियर्स को वर्कर से संबंध सहयोग के मामले में आपको सुधार की जरूरत है। कार्य की रेस में, काम की भागदौड़ में आपको भागते ही नहीं रहना है। थोड़ा रुक कर जिस योजना पर आप काम कर रहे हैं, जिस योजना को बनाकर आप चल रहे हैं, उसके बारे में रीथिंकिंग करने की जरूरत है, रेट्रोस्पेक्शन, पुनर्अवलोकन करने की जरूरत है। इसको बृहस्पति दिखाते हैं। आपकी योजना में, कर्म में ज्ञान को, दूरदर्शिता को शामिल आपको करना चाहिए, तभी भाग्य आपका साथ देगा। आपके करियर में यात्राओं को भी बृहस्पति बढ़ाएंगे। करियर में जो आपका प्रेजेंटेशन है, जो कागजात डॉक्यूमेंटेशन आप करते हैं, जो कागजात सबमिट करते हैं, उन्हें आपको डबल चेक करना होगा। वक्री ग्रह सीधे सीधे आसानी से रिजल्ट नहीं देता है। करियर में आपके कुछ जो पुराने दोस्त हैं, पुराने कॉन्टैक्ट्स हैं, आपका जो पुराना नेटवर्क सर्कल है, उसके लोग आपको दोबारा मिल सकते हैं, जिनसे आपको लाभ भी होगा। वक्री बृहस्पति की जो पांचवी दृष्टि है वो तीसरे भाव पर रहेगी, तो जो आपका कम्युनिकेशन है, आपकी संवाद शैली है, लिखना, बोलना, डॉक्यूमेंटेशन, इस पर आपको ध्यान देना होगा। उसमें गलती की संभावना को वक्री बृहस्पति बताते हैं। यात्रा करें तो उसकी लाभ हानि को पहले से ही आप सोच लें।
आपकी जो मेहनत है, हार्डवर्क है, उसको वक्री बृहस्पति बढ़ाएंगे। जिस दिशा में एफर्ट्स कर रहे हैं उस रास्ते पर चलने से पहले ही थोड़ा रुक कर विचार कर लें कि आप सही दिशा में काम करने जा रहे हैं या नहीं। कहीं कोई स्टार्टअप लेने के बाद आपको ऐसा ना लगे कि शुरू करके गलती कर दी, क्योंकि वक्री बृहस्पति आपकी जो रिस्क लेने की अक्षमता है, साहस है, पराक्रम है, उसको तो बढ़ाएंगे ही, लेकिन कोई भी कदम उठाने से पहले, कुछ नया करने से पहले आपको अच्छी तरह से सोच लेना चाहिए। छोटे भाई बहनों से, पड़ोसियों से रिश्तों पर भी आपको ध्यान देना होगा, वहाँ पर रिश्तों में समस्या आ सकती है। वक्री बृहस्पति की जो पांचवें भाव पर सातवीं दृष्टि जा रही है, उससे आपका कोई जो पुराना पैशन है, कोई पुराना लगाव है, कोई पुरानी हॉबी है आपकी, वो आप जीवन में फिर से अपना सकते हैं, उससे आपको लाभ भी होगा। अपनी बुद्धिमत्ता, बौद्धिक अक्षमता, निर्णय लेने की अक्षमता का पुनर्अवलोकन करने की जरूरत को बृहस्पति दिखाते हैं। पहले से किए गए किसी निवेश में, चाहे वो शेयर मार्केट में किया हुआ हो या कहीं और पर, उससे आपको लाभ हो सकता है बृहस्पति के इस प्रभाव से। लेकिन यदि आपको कोई नया निवेश करना है तो भाग्य के भरोसे बैठकर ना चलें, मतलब गैम्बलिंग ना करें। जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी आपको सलाह लेने के बाद ही करना चाहिए, उसमें आपको नुकसान हो सकता है अगर आप सीधा करते हैं तो। शिक्षा प्राप्ति में जो आपका स्टडी पैटर्न है, आपने जो विजन सेट किया है, उस पर आप रीथिंक कर लें, मतलब उसका आप रेट्रोस्पेक्शन कर लें, रिवीजन का टाइम आपको बढ़ाना चाहिए। प्रेम संबंधों में गिविंग एटीट्यूड यदि आप रखते हैं तो ये अच्छा रहेगा आपके लिए। बृहस्पति का प्रभाव, छोटी छोटी बातों को इग्नोर आपको करना होगा। पुराना कोई ब्रेकअप है तो वो फिर से आपका जुड़ सकता है। बृहस्पति का ये दृष्टि प्रभाव संतान योग भी बनाता है। संतान प्राप्ति जो मिथुन वाले करना चाहते हैं उनको सफलता मिल सकती है। पहले से यदि संतान है तो उनके पोषण पर सुधार की जरूरत को बृहस्पति दिखाते हैं कि आपको बच्चों को ज़्यादा टाइम देना चाहिए। संतान यदि आपकी विवाह योग्य है तो उनका विवाह भी हो सकता है। 11वां भाव पंचम से सप्तम होता है। बृहस्पति की नौवीं स्वग्रही दृष्टि सातवें भाव पर जा रही है, जो वैवाहिक जीवन का होता है, तो विवाह का योग भी ये आपके लिए बना देंगे। यदि आप mithun rashi के हैं और आप अविवाहित हैं तो आपकी शादी हो चुकी है तो रिश्तों में बॉन्डिंग को ये बढ़ाएंगे, परस्पर समझ को, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाएंगे। बृहस्पति का ये प्रभाव शुभ रहेगा, लेकिन रिश्तों में एथिक्स और मर्यादा को ये डिमांड करते हैं। जो आपके बिजनेस का भी होता है सातवां भाव, तो बिजनेस में आपका कोई पुराना साझेदार है, कोई पुराना जो आपका बिजनेस है उससे आपको लाभ हो सकता है। पुराने बिजनेस में मतलब कि आपने कुछ शुरू किया था लेकिन आप उसको चला नहीं पाए, तो आप उसको फिर से रन कर सकते हैं। आपके पुराने क्लाइंट आपको लाभ दे सकते हैं। नई लाभदायक कोई साझेदारी भी आपकी बन सकती है बृहस्पति के इस प्रभाव से। फिर भी यदि आपका बिजनेस पहले से अच्छा भी चल रहा है तो भी उसमें थोड़ा रुक कर, ठहर कर पुनर्अवलोकन कर लें कि क्या सब कुछ ठीक है, उसमें सुधार की जरूरत को तो वक्री बृहस्पति बताते ही हैं। राम राम।